हेलो मैं राहुल स्वागत करता हूँ आप सभी का हमारे चैनल नो प्रिंसिपल में लास्ट वीडियो में हमने की थी अक्सरसाइज 3.1 की इंट्रोडक्शन जिसमें हमने फैक्टर्स एंड मुल्टिपल्स को बड़े डिटेल में समझा था उसी के ओपर बेज़ड है आज की हमारी अक्सरसाइज 3.1 अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा स्टार्ट करते हैं हमारा क्वेश्चन नंबर 1 हमें इन सभी नंबर के फैक्टर्स निकालने हैं हमें पता है फैक्टर्स किसी नंबर के फैक्टर्स वो नंबर होते हैं जो उस नंबर को पूरी तरह डिवाइड करें या हम कह सकते हैं कि जिन नंबर की टेबल में नंबर 24 आता है वो सभी नंबर नंबर 24 के फैक्टर होंगे नमबर 24 के factors होंगे हमारे 1 into 24 अगर हम 1 को 24 से multiply करें तो हमारा बनता है 24 यानि 1 भी 24 का factor होगा और 24 भी number 24 का factor होगा किसी भी number के दो factor जरूर होते हैं एक 1 क्योंकि 1 की table में हर एक number आता है और खुद उस number की table में भी number आता है फिर हम देखते हैं 2 into 12 भी हमारा बना होता है 24 2 की table में भी 24 आएगा और 12 की table में 24 आता है ये दोनों भी हमारे factor होगे 3 की table में भी 24 आता है 3 into 8 होता है हमारा 24 4 की table में भी हमारा 24 आता है 4 into 6 होता है हमारा 24 आगे 5 की टेबल में और किसी नंबर की टेबल में नंबर 24 नहीं आता है 6 की टेबल में नंबर 24 आता है लेकिन हम उसे पहले ही यहां लिख चुके हैं और एक आता है हमारा 12 की टेबल में उसे भी हम पहले ही लिख चुके है तो number 1, number 24, 2, 12, 3, 8, 4, 6 होगे हमारे 24 के factors 24 के हमारे factors को होगे 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12 and 24 अब देखते हैं number 15 के factor 1 into 15 होगा हमारा 15 2 की table में 15 नहीं आता 3 into 5 होगा हमारा 15 अब 15 और किसी number की table में नहीं आता हमारा 15 आता है 1, 3, 5 और 15 की table में इनके इलावा 15 number और किसी number की table में नहीं आता तो 15 के हमारे factors होगे 1, 3, 5 and 15 आगे देखते हैं number 21 हमें पता है number 1 हर एक number का factor होता है तो पहला factor होगा इसका 1 फिर ये 2 की table में नहीं जाता ये जाता है 3 की table में 3 into 7 होता हमारा 21 यानि 3 भी इसका factor होगा उसके बाद ही 4, 5, 6 की table में नहीं जाता उसके बाद ही number 21 divide होता है 7 से 7 into 3 होता हमारा 21 यानि 7 भी इसका factor होगा उसके बाद number 21, number 21 का factor होगा यानि ये 4 होगे number 21 के factors अब देखते हैं number 27 1 हर number का factor होता है 2 की table में 27 नहीं आता अब आता है 27 3 की table में 3 into 9 होता हमारा 27 यानि 3 भी 27 का factor होगा 4, 5, 6, 7 की table में number 27 नहीं आता उसके बाद number 27 आता हमारा 9 की table में 9 into 3 होता हमारा 27 तो 9 भी हमारा factor होगा उसके बाद होगा हमारा खूद number 27 या इसे आप कर सकते हैं 1 into 27 3 into 9 27 इन numbers के इलावर number 27 और किसी number में नहीं आता है यानि 1, 3, 9, 27 होगे हमारे factors उसके बाद देखते हैं number 12 को 1 into 12 होगा हमारा 12 2 into 6 होता है हमारा 12 3 into 4 भी होता है हमारा 12 इन numbers के इलावर number 24 और किसी number की table में नहीं आता यानि हमारे number 12 के factors होगे 1, 2, 3, 4, 6, and 12 अब देखते हैं part F को number 20 number 20 पहले ones का multiple होगा 2 into 10 भी होता है हमारा 20 3 की table में 20 नहीं आता number 20 आता 4 की table में 4 into 5 होता हमारा 20 फिर उसके बाद number 20 आता है 10 की table में लेकिन 10 की हमने 10 हमारा factor यहां आ चुका है उसके बाद number 20 आता है खुद number 20 की table में वो भी हमने number यहां लिख लिया है तो इसके factors होंगे 1, 2, 4, 5, 10 and 20 आगे देखते हैं number 18 को 1 into 18 होगा हमारा 18 2 into 9 भी होता है हमारा 18 3 into 6 भी होता है 18 यानि अब भी number 18 और किसी number की table में नहीं आता यानि 18 number के factor होंगे 1, 2, 3, 6, 9 and 18 number 27 number 23 होता है 1 into 23 होता हमारा 23 number 23 इन दोनों numbers के इलावा और किसी number की table में नहीं आता तो हमारा 23 होगा के factor होंगे 1 and 23 number 36 1 into 36 होता है हमारा 36 2 into 18 भी होता है हमारा 36 3 की table पर या आएगा 1, 3 into 12 36 4 into 9 होता है हमारा 36 6 into 6 भी होता है 36 इन numbers के इलावा number 36 और किसी number की table पर नहीं आता यानि number 36 के हमारे factor होंगे 1, 2, 3, 4, 6 यहाँ पर 6 दो बार है हम इसे एक बार लिखेंगे 9, 12, 18 and 36 36 यह सब भी number 36 नमबर के factor होंगे आगे करते हैं हमारा question number 2 write first 5 multiples of हमें इन numbers के पहले 5 multiples लिखने हैं किसी भी number की table में आने वाले सभी number उस number के multiple होते हैं 5 के multiple होंगे हमारे 5 into 1, 5, 5 into 2, 10, 5 into 3, 15, 5 into 4, 20 and 5 into 5 होगा हमारा 25 number 5 के first 5 multiples होंगे हमारे 5, 10, 15, 20 and 25 number 8 के first 5 multiples होंगे हमारे 8 into 1, 8 8 into 2, 16 8 into 3, 24 8 into 4, 32 and 8 into 5, 40 number 9 के first 5 multiples होंगे 9 into 1, 9 9 into 2, 18 9 into 3, 27 9 into 4, 36 9 into 5, 45 next question देखते हैं match the item in column 1 with the items in column 2 इसमें हमें कहा गया है कि जो column 1 में item है उन्हें हमें column 2 के item से match करना है हमें बताना है 35 multiple of इसका आएगा C जो हमारा 35 है वो multiple होता है 70 का 35 into 2 होता है हमारा 70 उसके बाद है हमारा 15 15 is a factor of 30 हमें पता है किसी भी number के factors वो होता है जो उस number को पूरी तरह डिवाइड कर दे 15, 30 को डिवाइड करता है 2 पे यानि 15 होगा factor of 30 16 is multiple of 8 8 into 2 होता हमारा 16 यानि 16 हमारा multiple होगा number 8 का उसके बाद देखते हैं 20 20 इज़े 20 होगा factor of 20 हर number खुद का factor होता है यानि 20 होगा हमारा factor of 20 25 is a factor of 50 25, 50 को 2 पे पूरी तरह डिवाइड करता है इसलिए 25 होगा factor of 50 यह हमें extra दे रखा है इसका यह किसी के साथ भी match नहीं करेगा यह हमारा extra है हमें आगे question दे रखा है find all the multiples of 9 up to 90 इसके लिए हम देखेंगे 9 की table 9 की table में जितने भी number आते हैं वो सभी 9 के multiple होगे यानि first multiple होगा हमारा 9 इंटो 1 9, second होगा 9 इंटो 2 18, 9 इंटो 3 27, 9 इंटो 4 36, 9 इंटो 5 45, आगे हमारा 9 इंटो 6 54, 9 इंटो 7, 63 9 इंटो 8 होगा हमारा 72 9 इंटो 9 होगा हमारा 81 9 इंटो 10 होगा हमारा 90 लेकिन हमें बताने हैं up to 100 तक इसमें हमारा एक और नंबर आएगा वो हमारा 9 इंटो 11 वो होगा हमारा 99 तो यह सभी numbers 9 के multiples होगे 100 तक इसी के साथ हमारी exercise 3.1 complete होगा नेक्स्ट टूडियो में हम करेंगे exercise 3.2 के introduction हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को subscribe करें और bell icon को start करें Thank you